हेलो फ्रेंड्स, welcome back. स्वागत है आप सभी का। तो इस चैनल पर हम आपको नेक्स्ट डे के लिए बताते हैं कि कौन सा डाटा आ रहा है और उसका क्या इंपैक्ट रहने वाला है forex currency pairs और कमोडिटीज़ के ऊपर। तो शुरुआत कर लेते हैं कि 11 July 2024 को, यानी कि थर्सडे को कौन सा डाटा आ रहा है। तो यहाँ पर आपने देखा होगा पिछले दिन भी हमने आपको डाटा के बारे में बताया था और जैसा कि यहाँ पर हमने आपको बताया था पिछली वीडियो में डाटा, उसी तरीके से उनका रिजल्ट भी आया और I hope आपने अच्छा प्रॉफिट भी अर्न किया होगा। और हमारा जो टेलीग्राम चैनल है उसके ऊपर हम आपको इन जो भी डाटा हम आपको बताते हैं उनका अपडेशन देते हैं। तो अगर आपने हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हैं, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो अब हम यहाँ पे बात कर लेते हैं कि क्या रहेगा पहला डाटा यहाँ पर। तो यहाँ पर जो सबसे पहला डाटा आ रहा है 11:30 ए एम पर आ रहा है और यह आ रहा है G B P U S D के ऊपर इम्पैक्ट डालेगा ये, क्योंकि इंग्लैंड का डाटा आ रहा है, इंग्लैंड की जीडीपी का डाटा आ रहा है और जीडीपी जो है पिछली बार 0.03, इस बार 0.2 होने की उम्मीद है। तो यहाँ पर अगर ये बढ़ते ही आए तो यहाँ पर G B P U S D ऊपर की ओर को जा सकता है, ये फॉरकास्टेड है। तो अगर जैसा फॉरकास्टेड है वैसा ही आता है तो उसका पॉजिटिव मूव हमें देखने को मिल सकता है, लेकिन अगर इससे 0.0 से कम आती है ये तो फिर नेगेटिव साइड को हमें मूव देखने को मिल सकता है। नेक्स्ट जो डाटा आ रहा है दोस्तों वो भी 11:30 ए एम पर ही आ रहा है, लेकिन ये EURUSD पर इम्पैक्ट डालेगा। अ, वैसे EURUSD और G B P U S D दोनों एक ही साइड को मूव करते हैं, तो अ, आपको जो ये डाटा होगा दोनों का डाटा आपको पहले देखना है और अगर दोनों ही डाटा अगर एक ही साइड को इंडिकेट करेंगे कि मूव एक ही तरफ को होगा, चाहे इसका चाहे इसका, दोनों का ही, तो वो जो है आपको अच्छा ट्रेड मिलेगा। लेकिन अगर ये एक, एक दूसरे अपोजिट डाटा आते हैं कि एक ऊपर को ले जा रहा है एक नीचे को, तो उस केस में जो है आपको थोड़ा सा संभल के यहाँ पर देखना पड़ेगा। तो EURUSD में यहाँ पर जर्मन सीपीआई का डाटा आ रहा है और पिछली बार 0.1 थी और इस बार भी 0.1 है। तो यहाँ पर आप इसके ऊपर दोनों के ऊपर नज़र रखिए क्योंकि दोनों एक तरफ को ही मूव करेंगे, सेम साइड को ही मूव करेंगे। तो यहाँ पर थर्ड जो डाटा आ रहा है वो आ रहा है 6 पी एम पर और 6 पी एम पर यूनाइटेड स्टेट्स का डाटा आ रहा है और यूनाइटेड स्टेट्स के दो डाटा यहाँ पर आ रहे हैं 6 पी एम पर ही। एक तो यहाँ पर सीपीआई का डाटा आ रहा है जो कि बहुत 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 ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट डाटा है और इसका इम्पैक्ट जो है सिर्फ डॉलर इंडेक्स या EURUSD पर ही नहीं पड़ेगा, इसका इम्पैक्ट जो है वो गोल्ड, सिल्वर और साथ ही क्रूड ऑयल और USOIL, इन सब के ऊपर इसका इम्पैक्ट पड़ेगा। सीपीआई का डाटा आ रहा है 0.0 पिछली बार था, 0.1 होने की उम्मीद है और यहाँ पर अगर ये बढ़ता है जैसे कि फॉरकास्टेड है तो उस केस में यहाँ पर डॉलर इंडेक्स भी बढ़ेगा और उसके बिल्कुल अपोजिट साइड को EURUSD जाएगा और अपोजिट साइड को ही USOIL और क्रूड ऑयल भी जाएंगे और साथ ही यहाँ पर गोल्ड और सिल्वर भी अपोजिट साइड को ही जाएंगे। जिस तरफ को डॉलर इंडेक्स जाएगा उसके अपोजिट साइड को ये सारे चलेंगे, क्योंकि डॉलर इंडेक्स के मजबूत होने पर इन सब में गिरावट हमें देखने को मिलेगी अगर ऐसा आता है डाटा। लेकिन अगर ये डाटा नेगेटिव आता है, 0.10 से कम आता है, तो उस केस में यहाँ पर जो है डॉलर इंडेक्स नीचे हो जाएगा और ये सब ऊपर की ओर को मूव करेंगे। और साथ ही 6 पी एम पर यूनाइटेड स्टेट्स का ही इनिशियल जॉबलेस क्लेम का डाटा भी आ रहा है, तो उसका डाटा भी यहाँ पर मीन्स ऐसे लोगों की संख्या जो कि जॉबलेस अभी जो है नई संख्या जो है वो बताएंगे। तो 238 के ऐसे लोग हैं जो कि जॉबलेस हैं, जिन्होंने एप्लीकेशन दी है जॉबलेस होने की, और 236 के अब होने मीन्स पिछली बार ये थे, अब होने की उम्मीद है 236 मीन्स घटने की उम्मीद है। तो अगर ये घटता है तो ये भी पॉजिटिव होगा डॉलर इंडेक्स के लिए, अगर ये बढ़ता है तो भी पॉजिटिव होगा। तो ये दोनों ही डाटा का जो फॉरकास्ट है वो तो यही इंडिकेट कर रहा है कि ऊपर की ओर को जाएगा डॉलर इंडेक्स। तो अगर ऐसा होता है तो फिर ये नीचे को गिरेंगे, लेकिन अगर ये जो है नीचे को आते हैं दोनों ही, मीन्स जितना प्रीवियस डाटा था उससे कम आते हैं, तो फिर डॉलर इंडेक्स नीचे हो जाएगा और ये सारे ऊपर हो जाएंगे। और सीपीआई का ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ेगा। जो डाटा सीपीआई का है, मीन्स इनिशियल जॉबलेस क्लेम भी बहुत इंपॉर्टेंट डाटा है, लेकिन दोनों के कंपैरिजन में देखें तो सीपीआई ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखता है, तो प्रायोरिटी सीपीआई के ऊपर रहेगी। जो इस तरफ को मूव आएगा वो सीपीआई के अकॉर्डिंग आएगा। तो ये नेक्स्ट जो डाटा यहाँ पर अब आ रहा है दोस्तों, वो बताने से पहले मैं आपको ये बता दूं कि जितना भी ये डाटा आता है उसके लिए आपको जो ट्रेडिंग करनी है वो करनी है फॉरेक्स ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म पर। और फॉरेक्स ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म में कोई भी प्लेटफॉर्म अच्छा नहीं है, सिर्फ एक्सनेस ही एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो कि दुनिया में सबसे ज़्यादा बेहतरीन प्लेटफॉर्म है। मैं खुद सालों से इसका इस्तेमाल कर रहा हूँ और मैं आपको भी हाईली रिकमेंड करता हूँ कि आप भी एक्सनेस का यूज़ कीजिए। और एक्सनेस जो है यहाँ पर उसके लिए उसको कैसे बनाना है, क्या अकाउंट उसमें कैसे मनी ऐड करनी है, कैसे विड्रॉ करना है, उसके लिए आप यहाँ पर वीडियोस देख सकते हो। साथ ही इस वीडियो का जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स है उसमें आपको लिंक मिलेगा एक्सनेस का, सबसे ऊपर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, उस पर क्लिक करेंगे तो आप सीधा एक्सनेस के वेब पेज पर पहुंच जाएंगे और वहां से आप अकाउंट ओपन कर सकते हैं। 24 आवर्स में से 23 आवर्स आप ट्रेडिंग कर सकते हो, 24/7 आपको लाइव कस्टमर केयर सपोर्ट मिलता है चैट के थ्रू। साथ ही जो विड्रॉल होता है अभी रिक्वेस्ट डालेंगे विद इन 1 और 2 आवर्स के अंदर अंदर आपके बैंक अकाउंट में पैसा आ जाएगा इंडियन करेंसी में, और साथ ही क्रिप्टो करेंसी में सैटरडे संडे को भी ट्रेडिंग कर सकते हैं। तो बहुत ही बढ़िया प्लेटफॉर्म है दोस्तों और इसका इस्तेमाल कीजिए। दुनिया में नंबर 1 प्लेटफॉर्म ये चल रहा है इस समय, तो मैं हाईली रिकमेंड करता हूँ कि आप इसका इस्तेमाल कीजिए। और नेक्स्ट जो डाटा यहाँ पर आ रहा है वो आ रहा है 8 पी एम पर। 8 पी एम पर यहाँ पर जो नेचुरल गैस में ट्रेडिंग करते हैं उनके लिए है। नेचुरल गैस की यहाँ पर स्टोरेज का डाटा आ रहा है और स्टोरेज में यहाँ पे 32 बिलियन क्यूबिक पिछली बार थी, 56 बिलियन क्यूबिक इस बार रहने की उम्मीद है।
मीन्स बढ़ने की उम्मीद है। अगर ये बढ़ती है स्टोरेज इसकी तो वो इंडिकेशन ठीक नहीं होगी, नेगेटिव इंडिकेशन है तो नेगेटिव साइड को मूव हो सकता है इसमें नेचुरल गैस का। तो दोस्तों ये है डाटा जो कि आ रहा है और I hope आपको ये वीडियोस पसंद आ रही हैं। अगर पसंद आ रही हैं तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, till then have a nice day, good.